अगर कोई लोग ये सोचते हैं कि Shiba Inu में जो क्रेज है वो बरकरार नहीं है और Shiba Inu dead wallet है, Shiba Inu डेड कॉइन है और ये ख़त्म हो जाएगा, तो वो लोग सबसे बड़ी यहाँ पर गलती कर रहे हैं। क्योंकि वर्तमान में Shiba Inu ने जिस टाइप से बड़े-बड़े अपडेट दिए हैं, ये कहीं ना कहीं Shiba Inu को मून पर लेके जाने वाले हैं। और इसीलिए कुसामा ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि Shiba Inu going to the moon. Kusama Shiba Inu को अगले 10 साल में क्या पहुंचाना है उसकी प्लानिंग कर रहे हैं। अगर हम अन्य अल्ट कॉइन को देखें या फिर अन्य मीम कॉइन को देखें तो वो एक साल में क्या करना है, इस बुल रन में कैसे बढ़ना है उसकी प्लानिंग कर रहे हैं। यही अंतर है Shiba Inu और उसके कॉम्पिटिटर के बीच। मैं यहाँ पर Shiba Inu का कोई प्रशंसक नहीं हूँ, लेकिन मैं जो चीज़ें देख रहा हूँ ना वो आपको बताता हूँ। यहाँ पर मुझे कोई Shiba Inu या कुसामा पैसा नहीं दे रहा है जो मैं इसकी तारीफ़ों के पुल बांध रहा हूँ, लेकिन रियलिटी है, क्योंकि मैं इस चीज़ को आ-, लेकर आगे जा रहा हूँ, सोचा आप लोगों को भी बताया जाए। यहाँ पर अगर आप गौर से देखेंगे तो मार्केट इस ओर इशारा कर रहा है कि अगले 10 साल या 5 साल या 3 साल में एक एक करके ये जितने भी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हैं Shiba Inu के और जो इकोसिस्टम बनाने का प्रयास कुसामा की तरफ से हो रहा है, इसका क्या फ़र्क पड़ेगा, इसका क्या म-, असर पड़ेगा मार्केट के ऊपर। तो ये न्यूज़ आप लोगों के लिए ही है जो ये बताती है कि ये तो एक शुरुआत है, ऐसे कई प्रोजेक्ट लाइव हुए हैं जिनका असर अगले कुछ सालों में देखने को मिलेगा। और सोचिए कि अगर आपके पास होल्ड है Shiba Inu, उनका असर कैसा रहेगा मार्केट में आने वाले समय में। यहाँ पर शुरुआत देखिए, Shiba Inu massive token burn plan spark rocket expect expectation for 0.001 Shiba price. आप सोच सकते हैं कि अगर कोई सा मीम टोकन हुआ या अल्ट कॉइन हुआ, अगर प्राइस बढ़ने की बात करता है तो वो क्या कहेगा कि यार इन्वेस्टर जब सक्रिय होंगे, इन्वेस्टर जब आएंगे वो खरीदेंगे शिबा और वो कॉइन तब जाके बढ़ेगा। लेकिन Shiba Inu यहाँ पर क्या कह रहा है, Shiba Inu कह रहा है massive burn token plan, token को बर्न करने का एक प्लान है यहाँ पर, मैसिव प्लान, जिसकी मदद से यहाँ पर एक्सपेक्टेशन है कि Shiba Inu अपनी दो जीरो यहाँ पर किल कर दे, क्योंकि Shiba Inu में अभी 4 जीरो लगी है, 2 जीरो यहाँ पर किल कर दे। वो क्या है, बर्निंग प्लान। और आप लोगों को पता है कि Shiba Inu का बर्निंग प्लान बड़ा ही आकर्षक है और बड़ा ही तेज गति से चल रहा है जब से शिबा टॉर्च लॉन्च हुआ है। अब इस न्यूज में क्या है, कुछ है, सब कुछ बताऊंगा, एंड तक वीडियो वॉच करना। पसंद आया चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना। एक बड़ी उम्मीद जगी है और यहाँ पर वही उम्मीद बताई गई है कि कैसे Shiba Inu एक बड़े पंप के साथ आगे की तरफ जा रहा है। अगर इस न्यूज़ को हम देखें तो यहाँ पर बताया गया है कि Shiba Inu फरवरी 2024 के अपने उच्चतम स्तर से 70% गिरावट का अनुभव करने के बाद अपने पैर जमाने के लिए संघर्ष कर रहा था।
और जब Shiba Inu नहीं बढ़ रहा है तो इन्वेस्टरों ने कहा है कि इसकी जो भारी भरकम सप्लाई है 583 ट्रिलियन Shiba token, ये एक जिम्मेदार है कि Shiba Inu की ग्रोथ में कोई रफ्तार नहीं पकड़ पा रही है। तो स्पष्ट तौर पर जो है कम्युनिटी ने, इन्वेस्टरों ने लगातार इस गिरावट के लिए 589 ट्रिलियन टोकन की आपूर्ति, भारी आपूर्ति को जिम्मेदार ठहराया, जिसने पिछले कुछ महीनों में कीमत को 11 और 15 के लेवल पर एक दायरे में बांध दिया है। अब यहाँ पर आगे ये कहते हैं कि हालांकि अभी प्रगति हुई है Shiba में और उत्साही लोगों के लिए एक आशावाद की एक नई भावना यहाँ पर निर्मित हुई है। और 13 सितंबर को Shiba Inu इकोसिस्टम के प्रमुख मार्केटिंग लूसी ने यहाँ पर एक ट्वीट किया, ठीक है, लूसी ने ट्वीट किया और एल टू स्टेकिंग समाधान शिबेरियम में एक इम्पोर्टेंट अपडेट की घोषणा की। अब 20 सितंबर को रिलीज होने वाले इस अपडेट में बोर अपग्रेड यानी कि V one point three one point three point seven को केनकन हार्ड फोर्क शामिल है, जिसका पर्पस शिबेरियम के प्रदर्शन, सिक्योरिटी और स्केलेबिलिटी को बढ़ाना है। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपडेट इन्होंने दी है, जिसका मतलब ये बोला गया है कि लूसी ने 20 सितंबर को एक बड़े अपडेट की घोषणा की है, जो 20 सितंबर कल जो निकला उसमें हुआ है, जिसमें उन्होंने बोला है कि बोर अपग्रेड होगा और केनकन हार्ड फोर्क इसमें शामिल रहेगा। और इनका मतलब, इनका मकसद ये रहेगा कि कैसे भी करके शिबेरियम के प्रदर्शन को सुधार करना, क्योंकि वर्तमान में शिबेरियम का जो प्रदर्शन है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा निराशावादी है और इसको और ज़्यादा बढ़ाने के लिए विचार किया जा रहा है। क्योंकि देखिए सीधा सीधा मतलब शिबेरियम का ट्रांजेक्शन का बढ़ना, शिबे वो कब होगा जब स्केलेबिलिटी बढ़ेगी, जब सिक्योरिटी बढ़ेगी, जब प्रदर्शन इसका सुधार होगा। और जब शिबेरियम में ये सब चीज़ें होगी, ट्रांजेक्शन ज़्यादा होंगे, तो Shiba में गैस फीस निकलेगी शिबेरियम में, और उस गैस फीस का उपयोग Shiba टोकन खरीदने में किया जाएगा और फिर उन खरीदे हुए टोकन को डेड वॉलेट में भेजकर बर्निंग की जाएगी, जिससे Shiba की सप्लाई कम होगी। तो एक दिशा में आगे की तरफ जा रहा है और कम्युनिटी में, कम्युनिटी ने हाल ही में चिंता व्यक्त की थी भारी भरकम सप्लाई को लेकर, जिसके बारे में मैंने आपको जानकारी भी दी थी। आगे कहते हैं कि लूसी ने आगे बताया है यहाँ पर कि अपग्रेड में सुधार होगा जैसे जैसे इथेरियम की नवीनतम टेक्नोलॉजी के साथ बेहतर एकीकरण होगा, सुचारू प्रदर्शन होगा, पीयर टू पीयर नेटवर्क को अनुकूलित करने का वादा करता है। और इसके अतिरिक्त ट्रांजैक्शन की लागत अधिक अनुमानित और सस्ती होने से उम्मीद भी जगी है। तो ट्रांजैक्शन की लागत भी सस्ती होगी, प्रसंस्करण गति में वृद्धि होगी, अपडेट क्रॉस चेन संचालन का परिकृत करने पर भी ध्यान होगा और विभिन्न ब्लॉकचेन में परिसंपत्ति ट्रांसफ़र अधिक सहज होगा। तो इतने सारे इस बड़े अपडेट, इतने इस अपडेट के कारण 20 सितंबर के जो अपडेट के कारण इतने सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पर शिबेरियम को मिलेगी। अब यही कारण है कि ये अपडेट इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इस अपडेट के साथ ही क्या होगा दोस्तों, इस अपडेट के साथ ये होगा कि शिबेरियम पर ट्रांजिशन इंक्रीज होंगे।
जिससे सीधा सीधा मतलब एक बड़ी बर्निंग प्लान योजना के ऊपर काम किया जा रहा है। क्योंकि शिबेरियम को भले धीरे धीरे भी चाहे तो बढ़ा सकते थे, लेकिन इस तेज़ी से बढ़ाने के पीछे रीज़न सिंपल है कि जितने ज़्यादा ट्रांजेक्शन होंगे उतनी ही ज़्यादा बर्निंग होगी और उतनी ही ज़्यादा हमें सप्लाई को कम करने में मदद मिलेगी, सीधी सी मतलब है। और इसीलिए ये बड़े अपडेट्स यहाँ पर दिए और इतने सारे फ़ायदे इससे हो गए। और इस अपडेट के बावजूद शिबा की आपूर्ति के बारे में चिंताएं बनी हुई थी। 14 सितंबर को एक समुदाय के सदस्य ने लूसी और नेटवर्क की विकास टीम में टोकन की बर्निंग प्रणाली को संबोधित करने का आग्रह किया था, जिससे अधिक आपूर्ति को कम किया जा सके। क्योंकि मैंने उसके ऊपर वीडियो भी बनाया था जब बोला गया था लोगों ने, और उन्होंने ये कहा था कि यहाँ पर कि आपूर्ति हमारे लिए सबसे बड़ी समस्या है और कुछ इसके लिए करें, ठीक है, इसके लिए कुछ करो दोस्तों। और लूसी ने इसका जवाब भी दिया था और बोला था रयोसी ने चाबियां जला दी है और अब हम बर्निंग को तो ऑफिशियली तौर पर कम नहीं कर सकते हैं, मतलब सॉरी सप्लाई को तो कम नहीं कर सकते क्योंकि रयोसी ने चाबियां सप्लाई की जला दी है। अब केवल एक ही तरीका है, वो ये है कि इसको बर्न किया जाए। और लूसी ने इसका जवाब दिया था और सीधा नियंत्रण उनका टोकन के ऊपर अब नहीं है। टोकन को अप्रत्यक्ष बर्निंग को सुविधाजनक बनाने के लिए एक बड़ा यूज़रकर्ता आधार बनाने की आवश्यकताओं पर जोर दिया था। और हाल ही में उन्होंने एक चीज़ और यहाँ पर कही थी और कहा था कि कम्युनिटी से आह्वान भी किया गया था लूसी की तरफ से कि यार आप लोग क्या करिए, शिबेरियम पर ट्रांजेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा करिए जिससे हम बर्निंग को बड़े पैमाने पर कर सके। तो दो तीन बड़ी बातें निकल रही है। एक तो कम्युनिटी से कहना जो बर्निंग को ट्रांजेक्शन करेंगे जिससे गैस फीस निकलेगी वो बर्निंग होगी, ठीक है, उससे टो, को टोकन खरीदे जाएंगे। दूसरा यहाँ पर ये कि इस टाइप के बड़े अपडेट जब होंगे तो ऑब्वियसली इसका फ़ायदा मार्केट को मिलेगा, ठीक है। और बड़े अपडेट होंगे तो शिबेरियम पर ट्रांजिशन ठीक होगा, स्केलेबिलिटी बढ़ेगी, उससे गैस फीस निकलेगी, उसका भी बर्निंग में यूज़ किया जाएगा। तो ऐसे तीन चार बड़े वादे यहाँ पर किए गए हैं और ये तीन चार बड़े वादे कहीं ना कहीं कम्युनिटी में काफ़ी उत्साह पैदा कर रहे हो और यही shiba inu की सप्लाई को कम करेंगे। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें तो जोर देकर कहा गया है इस न्यूज़ में कि वास्तव में आपूर्ति को बड़े पैमाने पर कम करने के लिए हमें लाखों, यहाँ तक कि अरबों यूज़रकर्ताओं की आवश्यकता होगी। योजना एक ऐसा महाकाव्य सिस्टम बनाने की है जो हर दिन शिबेरियम का उपयोग करके ढेर सारे लोगों को लाए। हमारे पास जितने अधिक यूज़रकर्ता होंगे उतना ही अधिक शिबा जलाया जा सकेगा, जिससे यहाँ समय के साथ और अधिक मूल्यवान बन जाएगा। तो लूसी ने ये ट्वीट यहाँ पर कहा था, जिसका असर ये हुआ कि कम्युनिटी भी यहाँ पर उत्साहित है कि यार चलो थोड़ा योगदान हम भी करते हैं। और मैंने भी आपसे कहा था कि देखिए अगर शिबेरियम पर ट्रांजेक्शन बढ़ गए तो उसका फ़ायदा हमें ही मिलेगा, Shiba बर्निंग के तौर पर। और लूसी ने कहा है कि सभी लोग इसे अपनाएं और सामुदायिक डेवलपमेंट के महत्व पर प्रकाश डाला और उन्होंने जोर देकर कहा था कि लाखों यूज़रकर्ताओं को शामिल करने की बहुत ज़रूरत है और ये शिबेरियम पर अपनाने और डेवलपमेंट के बारे में है जिससे कि बर्निंग हो सके। तो इस दिशा में हम आगे जा रहे हैं और जल्दी ही हम एक चीज़ और देखेंगे कि यार यहाँ पर जो हार्ड फोर्क के माध्यम से जो शिबा टॉर्च लॉन्च हुआ है वो बड़े पैमाने पर बर्निंग करे और जैसे कि कहा गया है कि दो जीरो बर्निंग ख़त्म कर देगी, ठीक है, और दो जीरो हम यूं बढ़ने से कम कर देंगे क्योंकि बिटकॉइन में हाल्विंग के बाद एक बुल रन आना है। तो ऑब्वियसली ये कहा जा सकता है कि चार जीरो या तीन जीरो ऑब्वियसली मार्केट में आने वाले समय में Shiba Inu की गायब हो जाएगी, जो हमें ही फ़ायदा देगी। और इसी कारण से मैं कह रहा हूँ कि Shiba Inu करोड़पति बना सकता है, तैयारी कर लो यार दोस्तों। I hope video enjoy किया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में। नमस्कार।